रंग बिरंगे पंखो वाली तितलियों को देखने में कितना सुन्दर और अच्छा लगता है। इसे हम अपने सब्दों में बयार नहीं कर सकते हैं। बस इसकी सुन्दरता को हम महसूस कर सकते हैं। आईए जानते हैं इन तितलियों के बारे में कुछ रोचक तथियों को नमस्कार उतकिष्ट ग्यार में आप सभी का स्वागत है अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज सबसे पहले इस चैनल को सबस्क्राइब कर ले तितलियों का वैज्यानिक नाम रो पेलो सेरा है तितलियां लेपी टॉप टेरा परिवार से हैं तितलियों की 17,500 प्रजातियां पूरे बिस्व में मौजूद हैं भारत में तितलियों की 15,000 प्रजातियां पाई जाती हैं वैज्ञानिकों के सोध में पाया गया कि तितलियों का संपूर्ण जीवन चार भागों में बटा हुआ है जिसमें अंडा, लार्वा यानि कैटरपिलर, प्यूपा यानि क्रिसलिस और वेख्स सामिल है पैरू देश में तितलियों की सबसे ज़्यादा प्रजातिया मौजूद हैं, यहाँ पर तितलियों की कुल 3700 प्रजातिया पाई जाती हैं, अब भी यहाँ पर प्रजातिया खोजी जा रही हैं, यह अनुमाल लगाया जा रहा है कि यहाँ पर कुल 4200 प्रजातिया हो सकती हैं प्रजातियों के मुताबिक इनकी जीवनकाल एक सब्ता से लेकर एक साल तक का होता है तितलियां हमेशा अपना अंडा पत्तों पर देती है और उन बच्चों का पहला भोजन भी वही पत्ता होता है जिस पत्ता पर वे अंडे से बाहर निकलते हैं क्वीन अलेक्जेंडराज बॉल्ड विंग प्रजाति की तितलियां सबसे बड़ी होती हैं इनके पंक 30 सेंटिमीटर तक फैलते हैं जो की आम तितलियों की तुलना में दस गुना जादा बड़ा है वेस्टन पिग्मी ब्लू तितली अभी तक के मौजुद रिकॉर्ड के मुताविक दुनिया की सबसे छोटी तितलियों की प्रजाति हैं इनकी लंबाई 1.3 सेंटिमीटर तक होती हैं तितलिया आम तौर पर 28 से 33 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ़तार से उड़ती हैं पर वे 37 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ़तार से उड़ सकती हैं तितलिया भी मधुमक्यों की तरफ फूलों के रस को ही चूजती हैं तितलियों का दिल आम तोर पर एक मिलट में साट से सौ बार ध्रकता है पर कभी कभी दो सो पचास से चार सौ बार एक मिलट में ध्रकने लगता है तितलियों के खून ठंडे होते हैं तित्लियां किसी भी चीज का स्वाद उस पर खड़ी हो कर लेती हैं क्योंकि इनके स्वाद चखने वाले सेंसर पैरों में पाए जाते हैं तित्लियों को सटिकता की महरत हासिल है ये सौ किलो मीटर तक बिना अपना रास्ता भटके सटिक तरीके से अपने लक्ष तक पहुँच जाती हैं तित्लियों में सुनने की छमता नहीं होती है बस वे उस आवाज के वाइब्रेशन को महसूस कर सकती हैं तित्लियां भविस से भी देख सकती हैं वे अगले दिन के मौसम का अंदाजा एक दिन पहले ही लगा सकती हैं तित्लियां तीन हजार फिट के उचाई तक उड़ सकती हैं अमेजन के जंगलों में पाई जाने वाले तितलियों के सरीर में सोडियम की कमी होती है और वे इस कमी को पूरा करने के लिए कछूओं का आसू पीती है तितलियों के मुँपर एंटीना जैसा होता है जिससे वे हर तरह के खुस्बू को सुंग सकती है तितलियां अपने पंखों के आवाज से एक दूसरे से संपर्ग करती है व्यस्क तितलियां अपना खाना पूरी तरह से पचा लेती है और अपने सरीर से कुछ भी कचड़ा बाहर नहीं निकालती है एक तितली है जिसका नाम 89-98 है इस तितली के पंख पर एक तरफ 98 और एक तरफ 89 लिखा हुआ है तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो तितलियों के बारे में कैसा लगा प्लीज कॉमेंट कर जुरू बताईएगा और लाइक सब्सक्राइब सेकना नहीं भूलिएगा धन्यवाद